नमस्कार दोस्तों, भारतीय किसान यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस video me hum पूरे भारत के अंदर गेहूं की रोटी बनाने के लिए, यानी मुलायम रोटी और लंबे समय तक उसकी क्वालिटी अच्छी बनी रहती है, ऐसी रोटी वाली बेस्ट किस्मों के बारे में चर्चा करेंगे। यानी दोस्तों, जिनका उत्पादन भी अच्छा और रोटी भी बहुत ही बेहतरीन बनती हो, ऐसी किस्मों के बारे में चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। किसी भी किस्म को उसकी रोटी की क्वालिटी कैसी आती है, इसके लिए वैज्ञानिकों ने एक मानक बनाया है जिसे चपाती स्कोर के नाम से जाना जाता है। इसको किसी भी किस्म को 10 में से अंक दिए जाते हैं कि 10 में से 8 आए या 7 आए, तो कितने जितने ज़्यादा अंक आते हैं तो उतनी ही अच्छी रोटी उसकी बनती है, यानी लंबे समय तक सुरक्षित रहती है और मुलायम और मीठी रोटी बनती है और खाने के हिसाब से बहुत ही पौष्टिक होता है। जितने ज़्यादा अंक 10 में से उतनी ही ज़्यादा रोटी अच्छी। इसमें जो सबसे पहली अपनी किस्म है जिसका चपाती सबसे बेहतरीन में से एक आती है वो है c 306, जिससे sharbati gehu या sehori गेहूं या जो ये एमपी के अंदर अशोकनगर या सीहोर के आसपास में इसकी खेती होती है वो वाला गेहूं होता है, जो कि शरबती की एक वैरायटी है c 306। दोस्तों, इस किस्म की उपज 50 से 60 क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक होती है। साथ ही साथ दोस्तों, इसका बीज आप जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय, जिसके मोबाइल नंबर स्क्रीन पर दिख रहे हैं, Sehore agriculture research station Sehore या फार्मर प्रोड्यूसर कंपनियां जो मार्केट में है उनसे भी आप खरीद सकते हो। इसका दाना इतना बढ़िया होता है कि वजन में भारी होता है और साथ ही साथ टेस्ट में बहुत मीठा और मुलायम इसकी रोटियां बनती है। इसलिए दोस्तों इस किस्म को गवर्नमेंट ने भी, भारत सरकार ने भी प्रमोट किया था और इसको जीआई टैग भी दिया था। इस लिस्ट में अपनी अगली किस्म है dbw 168, जिसकी उपज क्षमता 47 से 70 क्विंटल प्रति हेक्टेयर के बीच में, यानी उपज काफ़ी अच्छी है और इसका चपाती स्कोर भी 10 में से 8.25 के लगभग है दोस्तों। साथ ही साथ दोस्तों इसका बीज आप Indian Institute of Wheat and Barley Research Karnal के द्वारा प्राप्त कर सकते हो। उसके नंबर भी आपको मैं स्क्रीन पर दे रहा हूं। साथ ही साथ इसकी अन्य विशेषताएं भी स्क्रीन पर दे रहा हूं ताकि video आपकी लंबी ना हो दोस्तों। इस लिस्ट में अपनी अगली किस्म है gw 513, जिसका चपाती स्कोर 8.36, जो कि बहुत ही बेहतरीन चपाती स्कोर है दोस्तों। इस किस्म की उपज क्षमता 30 से 35 क्विंटल प्रति 105 से 117 दिन में मात्र यह पक जाती हैं। साथ ही साथ दोस्तों अन्य विशेषताएं भी आपको स्क्रीन पर दिख रही हैं। दोस्तों इस लिस्ट में अपनी अगली किस्म है mcas 6478, जिसका चपाती स्कोर 10 में से 8 है, यानी काफ़ी अच्छी इसकी रोटियां पाई जाती हैं दोस्तों, काफ़ी अच्छी होती हैं। साथ ही साथ दोस्तों ये 45 से 60 क्विंटल प्रति हेक्टेयर 110 दिन के अंदर उपज दे देती हैं। इसे अगरकर रिसर्च इंस्टीट्यूट पुणे द्वारा रिलीज किया गया है। दोस्तों इस लिस्ट में अपनी अगली किस्म है hi 1544, जो कि एक शरबती सेगमेंट वाली ही वैरायटी, यानी शरबती गेहूं की ही एक वैरायटी है जिसकी रोटी काफ़ी अच्छी पाई जाती है दोस्तों।
यानी बहुत ही शानदार इसकी रोटी होती है। दोस्तों ये इस किस्म की उपज क्षमता 50 से 55 क्विंटल प्रति हेक्टेयर, जो कि 110 से 115 दिन में पक जाती हैं। दोस्तों इस किस्म की अन्य विशेषताएं भी आपको स्क्रीन पर दिख रही हैं, वहां से आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। साथ ही साथ इसका बीज आप मार्केट के अंदर या दोस्तों भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के IARI में या मध्य प्रदेश में जो आपके फार्मर प्रोड्यूसर कंपनियां हैं या लोकल मार्केट से आप प्राप्त कर सकते हो। दोस्तों इस लिस्ट में अपनी अगली किस्म है bansi gehu, जो कि बहुत ही पॉपुलर वैरायटी है। इसकी रोटियां बहुत ही मुलायम और टेस्टी होती हैं। इस किस्म में प्रोटीन बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, 14 से 18 परसेंट तक प्रोटीन होता है, इसलिए यह स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक इसकी रोटियां मानी जाती हैं। दोस्तों इस किस्म की उपज क्षमता 15 क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से है और यह मात्र 100 दिन के अंदर पक जाती हैं। इसका बीज आप लोकल मार्केट में या फार्मर प्रोड्यूसर कंपनियों से ले सकते हो जो गवर्नमेंट से रजिस्टर्ड हैं। दोस्तों दोस्तों इस लिस्ट में अपनी अगली किस्म है PBW 1 chapati, एकमात्र ऐसी किस्म है जिसकी विशेषताएं c 306 के लगभग हैं, यानी उससे मिलती जुलती हैं। इसकी रोटी भी काफ़ी अच्छी है दोस्तों और इसकी उपज क्षमता 17 क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से है, जो 150 दिन के अंदर प्राप्त होती हैं दोस्तों। और इसका बीज आप पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से प्राप्त कर सकते हो दोस्तों। दोस्तों इस लिस्ट में अपनी अगली किस्म है dbw 370, जिसे करण वेदई के नाम से जाना जाता है। यह हाल ही में रिलीज की गई Indian Institute of Wheat and Barley Research Karnal की बहुत ही शानदार वैरायटी है, जिसकी उपज क्षमता भी काफ़ी शानदार है और इसका चपाती स्कोर भी 8 से ज़्यादा है दोस्तों। दोस्तों इसकी उपज क्षमता के बारे में बात करें तो इसकी उपज क्षमता चौहत्तर से छियासी क्विंटल प्रति हेक्टेयर के लगभग डेढ़ सौ दिन में प्राप्त होती है और इसका चपाती स्कोर सवा आठ के लगभग है, यानी 8.3 के लगभग है, जो काफ़ी अच्छा। इसके अलावा दोस्तों एक एच आई सोलह पचपन भी आती है, जिसका चपाती स्कोर भी बहुत शानदार है, 8.4 के लगभग, और यह अड़तीस से उनसाठ क्विंटल प्रति हेक्टेयर के लगभग उपज दे देती हैं। इसके अलावा सोलह पचास जो है एच आई, उसका चपाती स्कोर सात पॉइंट नौ है। एच डी तीस छियासी उसका चपाती स्कोर सात पॉइंट चार है। एच डी बत्तीस छब्बीस का चपाती स्कोर साढ़े सात से ऊपर है, यानी सात पॉइंट सात है। डी बी डब्ल्यू एक सौ सत्तासी जो कि बहुत ही बम्पर उपज वाली किस्म है, इसकी रोटियां भी अच्छी बनती है, जिसका चपाती स्कोर सात पॉइंट सात है। इसके अलावा डी बी डब्ल्यू दो सौ बाईस जिसका चपाती स्कोर भी साढ़े सात के लगभग है। यानी दोस्तों देखा जाए तो जिन किस्मों का चपाती स्कोर सात से साढ़े सात से ज़्यादा है, सात या साढ़े सात से ज़्यादा है, उनकी चपाती बहुत ही अच्छी बनती है और खाने के लिए भी काफ़ी अच्छी किस्में हैं दोस्तों ये, और इनका न्यूट्रिटिव वैल्यू भी अच्छा होता है।
ऐसी किस्में आप खरीद कर लगा सकते हो खाने के हिसाब से, चपाती बनाने के हिसाब से, जिनका चपाती स्कोर साढ़े सात से ज़्यादा है। तो दोस्तों ये थी गेहूं की बेस्ट किस्में जिनका चपाती स्कोर उच्चतम है और अच्छी उपज देती हैं, साथ ही साथ इनकी रोटियां बहुत मुलायम होती हैं। साथ ही साथ गेहूं की अन्य किस्मों की वीडियो भी भारतीय किसान यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी आपको, और गेहूं की खेती कैसे करनी बुआई सन तक, ये भी आपको भारतीय किसान यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी। आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको बहुत ही पसंद आई होगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और भारतीय किसान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि खेती बाड़ी और किसानों से जुड़ी जानकारी सबसे पहले आपके मोबाइल में पहुंच सके। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।